सबसे पहले गनेज जी को नमन, बिंदू फूट फैक्टरी में आप सभी का स्वागत हैं, आज हम एगलस ड्राइफ फूट केक बनाएंगे, ये सभी को बहुत जादा पसंद आता है, ये खास कर बच्चों के लिए बहुत अच्छा है, बच्चों को प्रोटीन अनर्जी दोन भरपूर मातरा में देगा, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं, अब ये ड्राइफ फूट केक है, तो सबसे पहले हम देखते हैं ड्राइफ फूट, हमें क्या-क्या चाहिए, 20-21 बदाम, 7-8 अक्रोट के गिरी, 10-11 काज्यू, 19-20 के क्रीब पिस्ता, सारे ड्राइफ आप अपनी पसंद के हिसाब से कम ज्यादा कर सकती है, ये हमने मैदा लिया है, और ये मक्षन है, कंडस्ट मिलक और चिन्नी, और एक कप दोज, ये है बैकिंग पाउडर, बैकिंग सोड़ा, अब हम एक बाउल में, बटर, कंडस्ट मिलक और चिन्नी को डाल कर फेंटेंगे, ये मैल्ट मक्षन को हमने गरम नहीं किया, जस्ट नॉर्मल टमप्रेचर पर रखेंगे, और ये मक्षन हम बाउल में डाल लेंगे, साथ ही डाल देंगे कंडस्ट मिलक, और अब जाएगी इसमें चिन्नी, चिन्न को मिक्स करते हुए फैंटेंगे और तब तक फैंटेंगे तब तक की मिश्रन प्लफी ना दिखाई देने लगे होस के तो आप इसमें पाउडर चिन्नी का यूज करें बटर कंडस्ट मिलक शुगर तिन्नो को मिला कर फैंट लिया है देखो गोल हमारा स्टिकी हो गया है अब इसमें हम थोड़ा दूद का यूज करेंगे देखो एक बात का हमने पूरा ध्यान रखना है हर चीज हमारी रूम टंप्रेचर पे होनी चाहिए अब मैदा को हम चानेंगे बैकिंग पाउडर बैकिंग सोड़ा और यह होगी हाफ कप मैदा और टोटल मैदा हमारी वन एंड हाफ कप है अब इसको हम चम्मच की साइटा से चान लेंगे ताकि मैदा जो है इसकी डश्ट उड़े नहीं मैदा हमारी चन गई है मिक्स कर लेंगे दूद डालेंगे और मिक्स करेंगे और फिर जो दूद हमारा बचा है उसे भी अब हम डाल देंगे और सारे दूद को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे बैटर हमारा तैयार हो गया है दूद भी हमने सारा डाल दिया है अब इसमें जाएंगे ड्राइफूट जो हमने बारिक बारिक काटे है थोड़े थोड़े ड्राइफूट हम रख लेंगे पदाम, अक्रोट, पिस्ते, काजू, टूटी-फूटी इन सबी को अब हम करेंगे मिक्स बैटर हमारा तैयार है केक कंटिनर को हमने पहले से ही क्रीज कर लिया है मक्षन लगाकर कंटिनर को आप तेल या गील गाकर चिकना कर लें अब इसमें जाएगा बैटर कंटिनर में कंटिनर को हम खटखट करके ब्राबर कर लेंगे और बैटर को प्लेन कर लेंगे अब जो ड्राइफूट्स बचे हुएं उन्हें हम डाल देंगे कड़ाई को हमने पहले से प्रीहीट कर रखा है और इसमें कड़ाई में हम रख देंगे एक स्टैंड और स्टैंड के उपर हम रखेंगे केक कंटिनर को अब केक को हम अच्छे से ढख देंगे एक बड़े से बरतन से ताकि इसकी स्टीम जो है वो बाहर ना आए और इसको अब 30-35 मिन्ट के लिए लो फ्लेम पर पकने देंगे यह 30-35 मिन्ट हो गए हैं चेक करते हैं वैसे तो अभी देखने में कच्चा लग रहा है बीच में से केक हमारा कच्चा है अब इसको हम थोड़ा और पकाएंगे स्टीम में लो फ्लेम पर ही रखेंगे ताकि अंदर से अच्छे से सिख जाए यह देखो साइडों से तो यह बन चुका है बीच का इससा कच्चा है हमारा इसको फिर से वैसे ही कवर कर देंगे थाल से और फिर इसे पकाएंगे यह देखिए कितना अच्छा केक बन कर हमारा तयार है अब यह देखने में ही लग रहा है अच्छे से रोस्ट हो गया है टाइम तो काफी लग गया पर यह फ्रूट केक बहुत ही अच्छा बना है इसे थंडा भी कर लिया है हमने अब हम इस चेक को कंटेनर से बाहर निकालने के लिए कंटेनर के किनारों को चाक्ट की साईता से अलक कर लेते हैं और इसके उपर हम रखेंगे पलेट और कंटीनर पर रख कर इसे पल्टा देंगे इस तरह थोड़ा थपतपा भी देंगे ताकि केक हमारा असानी से बाहर आ जाए ये लोजी केक हमारा बहुती बढ़िया निकल कर आया है ये देखिए अंदर से भी कितना अच्छा रोस्ट हो गया है आप इस केक को फ्रीज में रख कर 15-20 दिन तक खा सकते हैं आप भी इसे बनाएं, खाएं और इंजुआए करें आपकी टेस्टी यम्मी स्वीट डिश थोड़े से ट्विस्ट के साथ अगर आपको हमारी रेस्पी अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक करिएगा, सस्क्राइब करिएगा और अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा आप सभी को मेरा राम राम तेंक यू सो मुच टेक्यार